है दोस्तों मैं रोकी आपको स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में आज जो हम टॉपिक लाए हैं ओन्रीकुष्ट ट्रांसपर के बारे में इसका फूल प्रोसेस जानेंगे कैसे नेया अप्लिकेशन किया जाता है कैसे फॉर्म फिलॉप किया जाता है थूप HRMS हम आपको HRMS म देखिएगा कैसे फिलॉप होता है किस ग्राउंड से आप फिलॉप कर सकते हैं चलिए वहीं पर हम बताएंगे HRMS में जाके चलिक शुरू करते हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम लोग HRMS वेबसाइड में आ चुके हैं यहां पर युजर नेम और पाशर देके हम लोग इन कर लहते हैं में कि यूजरनेम पास्वाट देचुके हैं Simply हम लोग लोगिन में क्लिक करेंगे Should wherein करने के बाद आपको cheaper मांगेगा ऑच ड़ने के बाद आप simply लॉग इन हो जाएंगे चलिए ओटी भी हम लोग का आगे हैर डाल लेते हैं जैसे कि देख पा रहे हैं OTP हम लोग डाल चुके हैं simply verify OTP में क्लिक करेंगे verify OTP में क्लिक करने के बाद हम लोग का जो HRMS से login हो जाएगा login होने के बाद यहां पर दिया गया arrow mark में आप लोग क्लिक किजिए arrow mark में क्लिक करने के बाद IR HRMS EWSB 3.0 जो दिया गया है वहां पर क्लिक किजिे है कि लिक नने के बाद नीचे स्क्रॉल करके को नीचे स्क्रॉल करने के बाद On Requ了 Transfair application में क्लिक किजिए ओन रिकुष्ट ट्रेंसफल application में क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देक पा रहे रहे हैं यहां नीउड application दिया गया है तो आप new application में click किजिए new application में click करने के बाद जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरा जैसे employee ID हो गया और employee ID IPS हो गया जिसको आप employee ID भी बोलते हैं नीचे दिया गया है employee name appointment date date of birth designation चलिए नीचे देखते हैं क्या चीज़ा हमको भरना पड़ेगा चलिए यह है किया एंप्लोई डिटेल्स नीचे स्क्रॉल करते हैं नीचे स्क्रॉल करने के बाद जैसे की देख पा रहे हैं पेलेबल दिया गया है और मोड ओफ इनिशाल अपन्टमेंट जो है दिया गया है और जो पेलेबल अपन्टेट जब थे उसका भी आपका जो पेलेबल दिया गया है स्टाप टिकेट जो ब्लांक है उसको आप भरना पड़ेगा और जैसे की मेरा कॉरेंट यूनिट जो दिया गया है वो भरा हुआ है करेंट भी यूनिट भी भरा हुआ है चलिए नीचे देखेंगे स्क्रॉल करते हैं मसक्राइब करने के बाद हम जह से देख सकते हैं मेरा लिन जोन भी भरा उए है लीन इंडिस्हूरा हुआ अगर आपका टाइपिंग प्रोफिशियंसी है तो आप सिंपली इसमें yes कर सकते हैं या एसे इनो करके छोड़ सकते हैं चलिए नीचे देखते हैं अगर आपका कोई भी details यहां पर blank है तो आप simply अपना dealing clock से बात करके इसको भरवा सकते हैं चलिए नीचे देखते हैं अभी हो गया है employee details is complete हो चुका है उसके बाद हम लोग transfer details जो है उसमें देखेंगे कि क्या-क्या भरा जाता है और क्या details मांगता है उसके बारे में देखेंगे चलिए नीचे scroll करते हैं जैसे आप देख सकते हैं transfer details में आप type of transfer में क्लिक करके inter railway, inter division कोई भी होगा उसको select कर लिजे जैसे कि हम लोग select कर चुके inter railway में कहां से कहां जातना चाते हैं उसके हिसाब से आप inter railway में home request डालना चाहते हैं या Inter Division में on request डालना चाहते हैं क्लिक करने के बाद हम लोग जैसे Inter Railway डाल के चलते हैं और उसके बाद Railway Zone डालिएगा जैसे कि आप अगर खुद के जोन में रहना चाहते हैं तो ठीक है खुद का जोन डालिएगा अगर आप अलग जोन में डालना चाहते हैं तो आप यहां पर डाल सकते हैं जैसे कि हम लोग डाल चुके हैं इसेंटर रेल्वे एक्जम्पिल के लिए हम लोग लिए हैं उसके बाद रेल्वे यूनिट डालिएगा जैसे railway unit हम लोग डाल चुके हैं इस center railway headquarters में जाना चाते हैं तो एड़कोटर डालेगा या अगर कोई भी वर्शाब में जाना चाते हैं तो वर्शाब डाल सकते हैं उसके बाद station डिया गया है स्टेशन के बारे में आप डाल सकते हैं उसके बारे उसके बाद डिपार्टमेंट है जो आप किस डिपार्टमेंट से कहां जातना चाहते हैं मेकानिकल है इलेक्ट्रिकल है कोई भी डिपार्टमेंट है तो आप यहां पर डाल सकते हैं चलिए स्क्रॉल करते हैं आगे देखते हैं कि और क्या-क्या मांगता है चले नीचे चलते हैं जैसे कि नीचे जाने के बाद आप जैसे देख सकते हैं सब डिपार्टमेंट है आप सब डिपार्टमेंट इसका डाल सकते हैं जैसे आपका डिपार्टमेंट हो गया मेकानिकल हो या इलेक्रिकल हो गया त उसके बाद आपका state your special condition if any अगर आपका special condition कुछ भी है तो आप यहाँ पर भर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो self photo है JPG format में आपको डलना होगा और आपका जो sign है उसको भी JPG format में डाल के इसको upload करना पड़ेगा उसके बाद जो है discussion करते हैं transfer ground के बारे में नीचे देखते हैं जैसे कि देख बारे है transfer ground EPNE अगर आपका transfer ground कोई reason भी है आप transfer करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप click कर सकते हैं जैसे कि आपका spouse ground हो गया या आप वीडो है वीडो ground में आप डालना चाहते हैं या आप किसी तरह का हंडिकार पर उस तरह का ground में डालना चाहते हैं तो यहाँ पर डाल सकते हैं specific ground डालने का एक benefit है कि आपका जो on request transfer है जल्दी से जल्दी प्रोसेस होता है अगर आपका जो ऐसे नहीं है कि आपका कोई भी डाल दीजिये हो जाएगा उसके बारे में proper document देना पड़ेगा यहाँ पर जैसे देख सकते हैं uploads operating document दिया गया है अगर किसी भी transfer ground में अगर किसी भी ग्राउंड में आते हैं या जैसे कि handicap हो गया spouse हो गया वीडो हो गया तो आपका जो फाइल जल्दी से जल्दी फरवर्ड कर दिया जाएगा चली स्कॉल डाउन करते हैं नीचे और क्या क्या डिटेल्स देना पड़ता है देखेंगे जैसे कि यहाँ पर एक sincere service is less than five year आपका service पांच साल से कम नहीं होना चाहिए अगर इंटर रिले ट्रांसफर आप्लाइ करते हैं तो कोई भी special ग्राउंड होना चाहिए तब जाके पांच साल पहले ही डाल सकते हैं बरना नहीं डाल सकते हैं पांच साल उइट करना पड़ेगा आपको चलिए आगे बढ़ते हैं जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर communication details दिया गया है address दिया गया है present address दिया गया है और आप पीन code mobile number सब यहाँ पर दिया गया है अगर कोई भी address या कोई भी details आपका missing है तो आप simply dealing clerk के पास जाके इसको update करवा सकते हैं update करने के बाद इसको आप apply किजिएगा अगर बिना update का apply किजिएगा तो आपका कहीं भी reject होने के लिए chances बहुत है हो जाता है चलिए आगे देखते हैं जैसे कि यहाँ पर एक icon दिया गया है incoming employee to your unit यहाँ पर जो आपका employee है जो आपका unit से कोई आता है तो इसके बारे में इसका details आप देख सकते हैं यहाँ पर आके उसके बाद आप declaration दीजिएगा declaration में आपको ठीक करना पड़ेगा जैसे कि देख पार है declaration में कुछ criteria है उसको आप follow करना पड़ेगा यह mandatory है जैसे कि आपको जो भी seniority मिलेगा उसको आप on request और mutual transfer के हिसाब से जो rules है उसी हिसाब से आपको seniority मिलेगा उसको आप accept करना पड़ेगा और आपका जो bottom seniority है जैसे कि on request में आप जैसे ही on request आप सेट होगा तो आप bottom seniority में ही जाएंगे और दूसरे में है जैसे कि आपका कहीं भी पोस्टिंग दे सकता है पोस्टिंग आट एनी स्टेशन ओफिस यूनिट डिविजन अफ दर रेल्वे टू फीच आइसाल वी ट्रांसपर इसके मतलब जहां पर आप ट्रांसपर ले रहे हैं आपको कहीं भी आपको प्रोस्टिंग दे सकता है ओफिस में दे सकता है नग टाइम पर कोई भी ट द एड डा क्लेम नहीं कर सकते हैं चोहता है आप ऐलोटमेंट ऑ और बीर कार्टर और नाहीं प्तन बेसलिष आप बाहर जाकर आप आलोटमेंट नहीं हो सकता है कि उसका क्लेम नहीं कर सकते हैं चलिए आगे देखते हैं पांच में आता है आपका जो सिकुरिटी डिपोजिट मोनी लेता है वो लगेगा यहां ट्रांसपर में और छटा है और रेगुलेशन कनेक्शन विद ड्यू ड्यूटीज अब दपोस्ट विच आइम सिकिन ट्रांसपर इसको भी आपको ग्री करना पड़ेगा साता है साथ में है आई सलनोट सिक ए री ट्रांसपर टू माइं ओर्जिनल डिपार्टमेंट आप साथ में आपका जो रूल से क्या अप री ट्रांसपर नहीं कर सकते हैं आठ में हुए आपका जो इनिश्याला रेफ्रेस कोर्स है उसके हिसाब से आपको चलना पड़ेगा और फास्टेट ट्रेनिंग एसेटरा और रिक्वर्ड अंडर डूल यह जो है आपको जैसे वी आपको लेना पड़ेगा उसके बाद आप नीचे जाएंगे यहां पर आपका जो डिक्लारेशन होता है खतम होता है उसके बाद नीचे जाएंगे जैसे की जैसे की नीचे जाने के बाद देख सकते हैं सूपरभाईजर है आपका तो आप उसका एचरेमेस आईडिय और उसका नाम ओफिसर का नाम यहा पर HRMS ID आपको compulsory और देख के डालना पड़ेगा मेरा एक subscriber है जिसका HRMS ID गलट डालने के करण उसका supervisor के पास ना जाके उसका जो है dealing clerk के पास पहुंच गया है आप comment में देख सकते हैं वो मेरा subscriber है तो ensure किजिएगा कि HRMS ID और officer का नाम आप कंप्लिटली राइड डाली के बाद आप रिमार्क में कुछ भी दे सकते हैं कि आप आपना जो भी दिक्कत होता है यहां पर आप यहां पर mention कर सकते हैं और mention करने का एक तरीका है कि आप जितना चोटा रिमार्क उतना अच्छा रहता है और जैसे कि आपका घर में कोई relative है उसका तवियत खराब है या कोई भी issue है तो इसके लिए आपको थोड़ा सा जो supervisor है या आपका जो officer है वो थोड़ा आपको consider करते हैं नहीं इसका थोड़ transfer कर देंगे तो इसी हिसाब से और transfer किया जाता है तो आप यहां पर सोच समझ के remarks डालिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं यहां पर आप जैसे उपर डालते हैं कि कहां से कहां जाना है और अपना unit division से कहां तक जाना चाहते हैं यहां नीचे आपको एगा कि आप कहां से कहां जाना चाहते हैं अगर यहां पर जैसे नीचे दिया गया है आपका सब डीटेल्स यहां पर लीन उनीट कुछ भी डीटेल्स है तो आप डिलिंग क्लर के पास जाके उसको चेंज करवा सकते हैं चलिए उसके बाद आपको simply submit में क्लिक करने के बाद आपका जो on request transfer process है वो apply हो जाएगा उसके बाद आपका जो supervisor के पास यह फाइल पहुंच जाएगा उसके बाद supervisor जो है forward करेगा आगे अभी तो वीडियो बहुत लंबा हो चुका है तो हम लोग क्या करेंगे कि अगले वीडियो में हम लोग बताएंगी कि जो on request transfer में फाइल जो है कहां से कहां जाता है उसके बारे में हम लोग पूरा details आपको देंगे चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में thank you दोस्तों